Hello friends, I am Ruchi, welcome back in my channel. आज मैं लेकर आई हूँ सेवई उपमा की एक मज़ेदार सी रेसिपी, जिसे खाकर आपका पेट तो भर जाएगा लेकिन मन नहीं भरेगा। इसे आप सुबह के नाश्ते में या रात के हल्के फुल्के खाने में भी खा सकते हैं। चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। सेवई उपमा बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में घी डालेंगे। मैंने घी का ही इस्तेमाल किया, आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं। इसके बाद सबसे पहले मूंगफली और काजू को भून लेंगे। मूंगफली और काजू भून गया, अब इसे निकाल लेते हैं। अब इसी कढ़ाई में वापस से घी डालेंगे। मैंने लगभग दो चम्मच घी डाला है। अब इसमें सेवई को डाल देते हैं। मैंने दो कप सेवई लिया है, लगभग 200 ग्राम सेवई है ये। सेवई उपमा बनाने से पहले सेवई को ज़रूरी भून लें, इससे जो उपमा है वो बहुत ही खिला खिला बनता है, चिपकता नहीं है। बात मैं बता दूं फ्रेंड्स कि मैंने दो कप सेवई लिया है और ये तीन लोगों के लिए परफेक्ट नाश्ता है। ये देखिए सेवई भुन गया है, अब इसे निकाल लेते हैं। अब कढ़ाई में तेल डालेंगे। उसके बाद इसमें मैं राई, करी पत्ता और हरी मिर्च डाल रही हूँ। हरी मिर्च को मैंने लंबा काटा है, इससे ये दिखने में थोड़ा अच्छा लगता है। इसके बाद मैं इसमें अदरक डाल रही हूँ। अदरक को मैंने घिस लिया था। इसे अच्छे से भून लेंगे। इसके बाद इसमें सारी सब्जियाँ डालेंगे। पहले मैं प्याज डाल रही हूँ, प्याज को थोड़ा सा भून लेंगे। उसके बाद मैं इसमें गाजर डाल रही हूँ और शिमला मिर्च डाल रही हूँ। अगर आपके पास और भी सब्जियाँ हैं जैसे बीन्स वगैरह तो आप इसमें वो भी डाल सकते हैं। इसके बाद अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल लें। नमक डालने से जो सब्ज़ी है वो जल्दी गल जाता है। ये देखिए सब्ज़ी भुन गया है। सब्ज़ी को बहुत ज़्यादा नहीं भुनना है, बस हल्का सा ब्राउन हो जाए उसके बाद हम इसमें सेवई डाल देंगे। अब इसमें पानी डालेंगे। पानी जो है वो सेवई का दुगना होना चाहिए। मैंने दो कप सेवई लिया था तो मैं इसमें चार कप पानी डाल रही हूँ और इसे अच्छे से उबाल लेंगे जब तक कि ये बिल्कुल गाढ़ा ना हो जाए। ये देखिए जब ये इतना गाढ़ा हो जाए उसके बाद गैस का फ्लेम कम कर देंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। उपमा बस रेडी है, लेकिन अभी भी इसमें थोड़ा सा पानी बचा है तो इसे मैं दो से तीन मिनट के लिए और ढककर छोड़ रही हूँ। बस अब सेवई उपमा रेडी है। इसमें काजू और मूंगफली को मिक्स कर देते हैं और सर्व करने से पहले इसे दो से तीन मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। तो आज की मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। तो जल्दी मिलते हैं फ्रेंड्स एक न्यू रेसिपी के साथ। And thank you so much for watching my videos.